विग बोस 13 के घर में जब से मदुरिमात्यली और विशाल आदित्य सिंग का जगड़ा देखनी को मिला है तब से ही ये दोनों घरवालों के निशानी पर आ चुके हैं सबका मानना है कि इन दोनों ने गेम में बनी रहने के लिए विग बोस में लड़ने का नकली ड्रामा किया है जिसकी वज़ा से विशाल आदित्य सिंग वैसे ही गुस्से में नज़र आ रही है इस बीच पारश चाबरा की एंट्री ने विशाल आदित्य सिंग के मूड को और पीज जादा खराब कर दिया है जिसकी वज़े से आज विग बोस के घर में और भी ड्रामा और हंगामा देखने को मिलने वाला है दरसलाज विग बोस ने घर में सभी लोगों को चेल में जानी के लिए दो लोगों का चुनाफ करने के लिए कहा है इस दोरान पूरा घर एक ही आवाज में विशाल और मधुरी मात तुली का नाम लेता है शैनाज के लिए कहती हुए नजर आती है कि इस गेम में उन दोनों को अपने लड़ाई जगड़ों और परसनल इशूज को एक तरफ करके गेम पर कंसंट्रेट करना चाहिए माहिरा ने कहा कि विशाल जैसा दोस्त होना ही नहीं चाहिए और इस दोरान उन दोनों के पीच में एक फाइट भी हो जाती है रश्मी देश साहिब ही उनी का नाम लेती हुई नजर आती है और उनका विशाल के साथ जगड़ा हो जाता है यहां तक कि विकास गुप्ता भी उन दोनों का ही नाम लेते हैं और लगभग इन दोनों का ही नाम लिया जाता है और सभी अपना अपना इशू सामने रखते हुए नजर आते हैं कि आखिर इन दोनों को ही क्यों जाना चाहिए जेल जिसकी वज़े से विशाल आदे तिसिंग आग पबूला हो जाते हैं अपनी बात को समझाने के चक्कर में विशाल की सभी सदर्शों के साथ तीकी बहस हो जाती है बिग बोस के नए प्रोमो में शेफाली बग्गा और विशाल इस मुद्दे पर जबर दस्त लड़ाई करते हुए नजर आ रहे हैं ऐसे में सब चाहते हैं कि दोनों का जगडा खत्म हो जाए और इस गेम पर कॉंसेंट्रेट करें बिग बोस के इस तेड़े सीजन के और भी कई तेड़ी खबरे यूँ है जानने के लिए बने रही है हमारे साथ इंडिया ट्रेंडिंग न्यूज के रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूज के लिए